आपको अंततः समझ में जरूर आएगा। देखिए छोटू, जो आपका टॉपिक चल रहा था जैव विकास, ठीक है, जैव विकास के संदर्भ में एक टॉपिक है। सर हांडी विनबर्ग सिद्धांत पढ़ लिए थे, हांडी विनबर्ग सिद्धांत के बाद सर लेक ऑपरिन का मॉडल पढ़ लिए थे, और लेक ऑपरिन के मॉडल के बाद सर आप लोग का जो टॉपिक है वो पढ़ना पड़ता है जैव विकास से प्रमाण। यानी सर जैव विकास तो हुआ, लेकिन वो क्या-क्या प्रमाण छोड़ दिए हैं, ठीक है। जैसे मैं मान के चलो कि अगर किसी आदमी के घर में चोरी होता है, ठीक है, तो चोर को पकड़ने के लिए, वहाँ तक पहुँचने के लिए हमें कुछ ना कुछ प्रमाण अगर मिल जाते हैं तो वहाँ तक पहुँच जाते हैं। जैसे छोटू आप देखे होंगे कि सर एक बहुत ही अच्छा सीरियल आया करता था सीआईडी। सीआईडी के अंतर्गत आप देखते थे कि अगर कोई एक छोटा सा सबूत भी अगर मिल जाता था तो उस परिमाण के, उस प्रमाण के जरिए उन आदमियों तक पहुंचा जा सकता था। तो सर अभी भी कुछ कुछ ऐसे प्रमाण पृथ्वी पर आए हैं जिस प्रमाण के जरिए सर जैव विकास कैसे हुआ है इसके बारे में बताया जा सकता है। देखिए सर यह एक प्रकार का थ्योरिकल चैप्टर है। उम्मीद है कि सर ऐसा मत समझिएगा कि सर खड़ा हो गए और भाषण देना शुरू कर दिए। सर आप समझने का कोशिश कीजिए, पूरा का पूरा स्लाइड बना हुआ है, बाद में आप लिख लीजिएगा। देखिए छोटू, बोला जाता है कि जैव विकास से प्रमाण, सर जीवों का विकास कैसे हुआ इसका प्रमाण किस प्रकार व्यक्त किया जाता है सो समझिएगा। बोला जाता है कि सबसे पहला जो प्रमाण आता है वो आता है तुलनात्मक शारीरिकी एवं आकृति से प्रमाण, यानी शरीर की तुलना किस प्रकार की गई है, अभी का शरीर और प्राचीन का शरीर या सभी जीवों का शरीर किस प्रकार तुलना की गई है उसी के बारे में सर देखना है। दूसरा बोला है संयोजक कड़ियों से प्रमाण, जीव किस प्रकार एक दूसरे से जुड़ा है इसका प्रमाण। तीसरा बोला जाता है कि सर अवशेषी अंग का प्रमाण, अभी शरीर के अंदर कौन ऐसे अंग उपस्थित हैं जो कभी उपयोग में थे और आज उपयोग में नहीं है। बोला जाता है कि सर जाइगोट से प्रमाण, यानी भ्रूण का विकास किस प्रकार हुआ इसका प्रमाण कह रहा है छोटू व्यक्त करने के लिए, ध्यान दीजिएगा। बोला जाता है कि सर सबसे पहला आज अपना लोग पढ़ने वाले हैं एक छोटा सा टॉपिक है जो कि एक क्लास का है, तुलनात्मक शरीर की एवं आकृति से परिणाम। सर शरीर का तुलना करना है कि किस प्रकार बॉडी को हम तुलना करें तो हमें प्रमाण मिल जाए कि सर प्राचीन समय में क्या हुआ था और अभी क्या हो रहा है, ध्यान देना। बोला जाता है कि सर इसकी प्रमाण की अगर बात किया जाए तो इसके अंतर्गत आप क्लास 10 में पढ़े होंगे सर समजात अंग और असमजात अंग।
सर आज आपको मैं बताऊंगा कि यह अंग आया कहां से और यह प्रमाण किस प्रकार जारी करता है। अपना लोग सिंपल पढ़ लिए कि सर वैसे अंग जो ये करते हैं, वैसे अंग जो वो करते हैं, समजात अंग कहलाते हैं। सर आपको फील हो जाएगा कि सर यह बात सही है और यह बात गलत है। बोला जाता है कि सर देखा गया, उचित प्रमाण दिया गया, तो बोला गया कि सर पृथ्वी पर जो जानवर है उस जानवर की शरीर की संरचना और पृथ्वी पर जो मानव है उनकी शरीर की संरचना लगभग समान है। आप जहां से वीडियो देख रहे होंगे ना, आपको या तो लग रहा होगा कि या तो टीचर पागल है, नहीं तो हम गलत चैनल पे आ गए हैं। आप दो मिनट धैर्य बना के रखिए, आपको मैं प्रूव्ड कर दूंगा कि सर कौन सही है और कौन गलत है। ध्यान दें, बोला जाता है कि सर पृथ्वी पर जो जानवर है वो जानवर की शरीर की संरचना समान है, ठीक है, और पृथ्वी पर जो मानव है उनकी भी शरीर की संरचना समान है। अब बात आती है कि सर समान है तो कैसे समान है? साइंस तो हर हमेशा प्रूव्ड मांगता है, यहाँ पे प्रूव्ड करना तो पड़ेगा ही ना। बोला जाता है कि सर कैसे समान है, सो देखिएगा। बोला जाता है कि सर उदाहरण के लिए अगर हम एक घोड़ा को लेते हैं, ठीक है, उदाहरण के लिए एक घोड़ा को लेते हैं और एक बिल्ली को लेते हैं और एक मानव को लेते हैं। आप बोलिएगा कि सर घोड़ा मानव में कहीं दोस्ती होगा, इसी के लिए मैंने बिल्ली को ले लिया है। बोला जाता है कि सर पहले परिभाषा इसका समझिए कि समजात अंग यानी समजात अंग वैसे अंग, ई पॉइंट याद रखिए, वैसे अंग जिसकी मूल संरचना, मूल संरचना कहने का मतलब उस अंगों की संरचना, उद्भव, वह जहां से विकास किया है या उसका वर्णीय परिवर्धन वह किस प्रकार बना है, वह समान हो और कार्य भिन्न भिन्न हो, समजात अंग कहलाता है। सर समझिएगा, बोला जाता है कि मानव की हाथ की संरचना, आपके पास भी हाथ है, मानव की हाथ की संरचना को ले लीजिए। तो सर अगर हाथ की संरचना को आप लेते हैं तो ये आपका जिसको अपना लोग बॉडी कहते हैं, इसके अंदर एक हड्डी पाई जाती है जिस हड्डी का नाम होता है ह्यूमरस। ध्यान दीजिएगा, इस हड्डी का नाम होता है ह्यूमरस। और यहां जहां से यह मुड़ता है इसके बाद यहां पे दो हड्डी रहती है, ठीक है, इस हड्डी का नाम क्या हुआ? ह्यूमरस। ध्यान दीजिए, आपको याद करना है, ऑब्जेक्टिव एक नंबर में पूछा जाता है। सर इसका नाम क्या बताए? ह्यूमरस, ठीक है। यहाँ पे दो हड्डी, एक का नाम होता है रेडियस और दूसरा का नाम होता है अल्ना, ठीक है। यहाँ पे एक हड्डी जिसका नाम होता है ह्यूमरस, यहाँ पे एक हड्डी जिसका नाम होता है रेडियस और दूसरा होता है अल्ना, ठीक है। यहाँ पे एक हड्डी जो कलाई जहाँ पे घड़ी बांधते हैं वहाँ पे एक हड्डी होता है जिसका नाम होता है ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना। इनका नाम होता है कार्पसल्स। कलाई के पास जो हड्डी होती है उसका नाम होता है कार्पसल्स, यानी कार्पसल्स।
ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना, कार्पल्स। ये जो आपका ये भाग है जिसमें आप लोग मेहंदी लगाते हैं, ठीक है, जिसमें आप लोग मेहंदी लगाते हैं, बोला जाता है ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना, कार्पल। जहां पे कलाई है उसको क्या बोलते हैं? कार्पल्स। जहां पे मेहंदी लगाते हैं उसका क्या नाम है सो समझिएगा, ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना, कार्पल, मौ से मेहंदी और मौ से मेटाकार्पल्स। ध्यान दीजिएगा, ह्यूमरस मानव का हैंड है, इसे क्या याद रखेंगे? ह्यूमरस। दूसरा है रेडियस अल्ना, ठीक है, कार्पल कलाई से कार्पल। उसके बाद ये जो आपका हड्डी है जहां पे मेहंदी लगाते हैं इसका नाम होता है मेटाकार्पल्स, ठीक है। Humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal और फिंगर मतलब क्या होता है? उंगली, तो इसकी हड्डी का नाम होता है फ्लेंजिस। ध्यान देना, humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal, phalanges. Humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal, phalanges, ये हाथ की हड्डियां हैं। बोला जाता है कि जिस प्रकार मानव के शरीर में हाथ की हड्डियां humerus, radius, ulna, carpal, metacarpals के रूप में विभक्त है, उसी प्रकार घोड़े की टांग की हड्डियां, ठीक है, उसके बाद बिल्लियों की टांग की हड्डियां में समानता पाई जाती है। यानी कहने का मतलब humerus, radius, ulna, carpal, metacarpals जिस प्रकार मानव के हाथ में है उसी प्रकार उनके भी अगले पैर में होते हैं। इससे क्या साबित हो रहा है कि मानव भी कभी जानवर था, इनका उत्पादन एक जगह से हुआ है और मानव को शौक हुआ कि सर हम दो पैर पर चलेंगे, इसलिए वह मानव बन गया। घोड़ा को शौक हुआ कि सर हम तेज दौड़ेंगे, इसलिए वह घोड़ा बन गया। सर माना जाता है, कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन यह प्रूफ देता है कि इनके अंदर में हड्डियों की संरचना समान है। तब बोला जाता है कि सर संरचना समान है। संरचना कहने का मतलब ऐसा नहीं कि सर अपना फेस दिख लीजिए, घोड़ा का फेस दिख लीजिए। बोला जाता है कि सर मूल संरचना, उद्भव, भ्रूणीय परिवर्तन समान है, लेकिन कार्य भिन्न भिन्न है। मान के चले कि सर जो काम आपके हाथ की हड्डियों का है वो काम घोड़े के अगला पैर का नहीं है। कभी देखें कि घोड़ा का अगला पैर अपने पैर से खाना खाता है, ठीक है, कभी देखें कि घोड़ा को पेन पकड़ के लिखता है, नहीं, लेकिन वो अपना जो हाथ है उसका उपयोग क्या करते हैं कि सर अपना लोग क्या करते हैं, लिखते हैं। तो वही बोला जाता है कि सर वैसे अंग जिनकी उत्पत्ति, ठीक है, मूल संरचना, भ्रूणीय परिवर्धन समान हो और कार्य भिन्न भिन्न हो, उसको क्या बोलते हैं? समजात अंग। तो कह रहा है कि समजात अंग जो होता है उनकी मूल संरचना समान है, उत्पत्ति समान है, यानी एक जगह से क्या हुआ है, उत्पन्न हुआ है और उसका कार्य क्या हो गया है, अलग अलग हो गया है। तो थोड़ा फिजिक्स में जाइए ना, पढ़े थे, किसी एक बिंदु से प्रकाश की किरण निकलकर अभी सभी माध्यम में फैल जाती है तो उसको अपसारी किरण पुंज कहा जाता है। तो सर यहाँ पर देखिए, उद्भव भी समान है, मूल संरचना भी समान है, भ्रूणीय परिवर्धन भी समान है, यानी एक जगह से जीव निकलकर अपना कार्य भिन्न भिन्न कर रहा है, इसीलिए इस विकास को कहा जाता है सर अपसारी जैव विकास। अपसारी जैव विकास याद रखिएगा। बोलिएगा, पृथ्वी पर उपस्थित वैसे जीव जिनकी मूल संरचना, उद्भव समान एवं कार्य भिन्न भिन्न हो, उसे समजात अंग कहते हैं। इसमें जीव का विकास एक स्थल से माना जाता है और कार्य भिन्न भिन्न हो जाता है। इस विकास को अपसारी विकास कहा जाता है, जैसे पक्षियों के पंख, घोड़ा का टांग एवं चमगादड़ के पंख। आपको समझ में आया होगा कि सर याद रखिए कि humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal, phalanges, यही हड्डियां मानव के हाथ में भी पाई जाती है और यही हड्डियां घोड़ा के अगले पैर में भी पाई जाती है, बिल्लियों के अगले पैर में पाई जाती है। तो सर जिससे साबित होता है कि घोड़े में जो हड्डियां उपस्थित है वही हड्डियां मानव में उपस्थित है, यानी मानव का विकास जहाँ से हुआ है वहीं से घोड़ा का भी विकास हुआ है। ठीक है सर, जब इसका उल्टा है, बोला जाता है कि सर समरूप अंग या समरूप अंग, समरूपता। बोला जाता है कि सर पृथ्वी पर उपस्थित वैसे जीव जिनका कार्य समान, मूल संरचना कार्य समान हो, मूल संरचना असमान हो, यानी जस्ट इसका उल्टा कर दीजिए कि सर कार्य समान है लेकिन मूल संरचना भिन्न भिन्न है। जैसे सर आप तितली का पंख देख लीजिए, ठीक है, कीट का पंख देख लीजिए, पक्षियों का पंख देख लीजिए, सर इनकी संरचना समान है। क्या जिस प्रकार कीट के पंख होते हैं उस प्रकार पक्षियों के पंख होते हैं क्या? नहीं होते हैं, लेकिन दोनों का काम सेम है कि सर वो भी उड़ रहा है और वो भी उड़ रहा है। तो सर आप ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है कि सर जिसका उत्पत्ति भिन्न भिन्न हो और कार्य समान हो उसको क्या बोला जाता है? सम, समरूप अंग। तो सर आप बताइए ना, उत्पत्ति भिन्न भिन्न है और कार्य समान है, तो यह आपका अपसारी था तो ये क्या हो जाएगा? अभिसारी विकास। तो आपको ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है कि सर किस अंग के द्वारा अभिसारी विकास संभव है, किस अंग के द्वारा अभिसारी विकास संभव है, तो बोलिएगा समरूप अंग। कोई दिक्कत? चलिए देखिए समझिएगा। बोला जाता है कि सर जैव विकास का प्रमाण, तो जैव विकास का प्रमाण कुल चार गो है। तुलनात्मक शरीर की एवं आकृति से प्रमाण, संयोजक कड़ियों से प्रमाण, अवशेषी अंग से प्रमाण, भ्रूण से प्रमाण। सर जब तुलनात्मक शरीर की संरचना का प्रमाण देखते हैं तो दो जीवा, दो प्रक्रियाएं आती है जिनमें समजात एवं समरूप अंग, नहीं, समजात एवं समजात, समजातता या समजात अंग, समरूपता या समरूप अंग।
सर इसका मेन प्रमाण जो होता है वो अपना होता है हड्डियों की संख्या। इसको याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। Humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal, phalanges. Sir यह घोड़े के अगले पैर की संरचना भी में हड्डी पाई जाती है, बिल्लियों के अगले पैर में सब पाई जाती है। सॉरी, यहाँ पे ह्यूमन लिखा हुआ था, लेकिन घोड़े के अगले पैर में भी पाए जाते हैं, बिल्लियों के भी अगले पैर में पाई जाती है और मानव के भी हाथ में पाई जाती है। यही बोला जाता है कि सर वैसे जीव जिनकी मूल संरचना, उद्भव, भ्रूणीय परिवर्तन समान हो और कार्य भिन्न भिन्न हो, क्या कहलाता है? समजात अंग कहलाता है। सर अगर आपको ये समझ में आ गया होगा तो आप इसका खुद लिख सकते हैं। तो छोटू उम्मीद है समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों को शेयर कर दे। Tata, bye bye, good night.